अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर से एक और सेशन के साथ हाजिर हूं और आज हम इस सेशन में Units and Dimensions का चैप्टर ख़त्म करने वाले हैं। ये है पहला चैप्टर जो हम उठाने वाले हैं Genral science का। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन पे। सिंपल क्वेश्चन है, कोशिश करिए आंसर करने की। पूछ क्या रहा है आपको, बोलना है ये जो ये ऑप्शंस है ना आपके पास, इनमें से एक ऑप्शन को उठाइए, बोलिए ये हमारा फंडामेंटल क्वांटिटीज में नहीं आता है। अब इस क्वेश्चन को आंसर कौन कर सकता है? जिसको इसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, जो फंडामेंटल क्वांटिटीज होती क्या है और हमारे पास कितनी फंडामेंटल क्वांटिटीज एंड कौन कौन सी है। बस आपको इतनी नॉलेज होनी चाहिए, आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। और अगर आपको बोला जाएगा ना ये बेसिक है, बहुत बेसिक क्वेश्चन है जो बेस बिल्ड करता है किसकी, हमारी फिजिक्स की, इतना आपको याद रखना है। अब क्वेश्चन जो है बहुत ईजी है और क्वेश्चन का आंसर हमारे पास एरिया है। I hope आप सबों ने यही आंसर किया होगा। इससे इजी क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। अब हमारे पास क्वेश्चंस बहुत है, लेकिन इन क्वेश्चंस पे आने से पहले हम क्या करेंगे काम, हम पहले Units and Dimensions के कॉन्सेप्ट्स को एक मतलब रिवीजन मारेंगे, समझेंगे चीज़ों को, और अगले तीस मिनट में आप इस कैपेबल होंगे, आप इन सब क्वेश्चंस को खुद से आंसर करोगे। आते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे। मैंने क्वेश्चन में क्या बोला कि अगर आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, आपको फंडामेंटल क्वांटिटी या जिसको आप बेसिक क्वांटिटी भी कहते हो, इसकी नॉलेज होनी चाहिए। That's after that आप उस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। ना यहां पे इस पे आने से पहले हमें पता होनी चाहिए एक फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है। अब फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है? कोई भी क्वांटिटी उठाइए, कोई भी क्वांटिटी उठाइए जो क्या हो, जो मेजरेबल हो। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एरिया है। एरिया क्या है? एरिया एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, वो हम बाद में देखेंगे डिराइव्ड क्या है, फंडामेंटल क्या है। ये एक फिजिकल क्वांटिटी है क्योंकि हम इसको किस मतलब किन बिना पे लिखते हैं, लेंथ और ब्रेड्थ के बिना पे हम लिखते हैं। बोलते हैं ना area is equal to length into breadth. जिसको, जिस लेंथ को हम मेजर कर सकते हैं, जिस ब्रेड्थ को हम स्केल से मेजर कर सकते हैं, उनका जब हम आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है बन के, एरिया बन के आता है। तो वही मैंने बोला कि ये कोई भी क्वांटिटी हो सकती है जिसको आप मेजर कर सकते हो। सिंपल यही कॉन्सेप्ट है, इसके आगे आपको जानने की जरूरत नहीं है। अब दूसरा पहलू सुनिए, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी, कोई भी क्वांटिटी जो आपके law of physics, law of physics क्या, जैसे हमारे पास लॉज ऑफ मोशन है, जैसे हमारे पास law of conservation of energy है, ये सबों को पता ही ना, law of conservation of energy है। जैसे आपके पास लॉ ऑफ मोमेंटम है, मतलब ये सारे क्या है, लॉज ऑफ फिजिक्स है। जो इन्हीं क्वांटिटीज की बिना पे हम इन लॉज को डिटरमाइन कर सकते हैं। अगर हमारे पास ये फिजिकल क्वांटिटीज नहीं होगी तो हम इन लॉज को भी डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। दैट इज वाई ये बेस ऑफ फिजिक्स का फॉर्म करते हैं। इतना समझ आया? सिंपल था ये चीजें। फंडामेंटल क्वांटिटीज, डिराइव्ड क्वांटिटीज और हमारे पास है सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज। ये तीन टाइप्स है किसके? फिजिकल क्वांटिटीज के, और इन्हीं को हमें एक एक करके समझना है। पहले हम किसको पकड़ते हैं? फंडामेंटल क्वांटिटीज को, जिनको आप बेसिक क्वांटिटीज भी कहते हो। यहां पे मैंने मार्क किया है, आपको सिर्फ फिर पढ़ना है, ये मैं शेयर करूंगा आपके साथ। नाउ यहां पे देखिए, अगर आपको किसी ने भी बोला ना इसको बेसिक क्वांटिटी क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये वो एलिमेंट्री क्वांटिटीज हैं जो हमारे पास एंटायर स्पैन है ना फिजिक्स का, वो कवर करती है। मतलब इनसे फिजिक्स का बेस डिफाइन होता है, इतना आपको याद रखना है। इन्हीं से हमारी फिजिक्स जो है ना स्टार्ट होती है। चाहे आपको कोई भी चीज होगी ना, किसी भी चीज को डिफाइन करना होगा, आपको इन फंडामेंटल क्वांटिटीज की जरूरत पड़ती है। जैसे अगर आपने सुना होगा ना रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो क्या है? वो हमारा एक नेशनल बैंक है, जिस जो किसको जो हमारे पास बाकी बैंक्स होते हैं उनको लोन प्रोवाइड करता है ताकि वो वर्क करे स्मूथली। वैसे ही हमारे पास इस जो हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज होती है, ये किन की वर्किंग स्मूथ बनाता है? डिराइव्ड क्वांटिटीज की। अब ये मत बोलना कि मैं रिजर्व बैंक का ही यहाँ पे बोल रहा हूं कि वैसे ही नहीं, नहीं, बल्कि इनसे डिफाइन होती है। मतलब जो डिराइव्ड क्वांटिटी है ना, वो इन क्वांटिटीज से हमारे पास डिफाइन होती है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एरिया है, एरिया क्या है? एरिया कुछ भी नहीं है, एरिया कुछ भी नहीं है। वो जब आप लेंथ और ब्रेड्थ को आपस में मल्टीपल करते हो ना, जो उसका नाम आपने दिया है ना, वही आपका एरिया बनता है, और इसी एरिया को हम डिराइव्ड क्वांटिटी कहते हैं। और अगर आपको बोला जाएगा यहां पे, अगर आपको देखा जाएगा लेंथ, हम, हम अगर देखेंगे जो हमारे पास ब्रेड्थ में भी माप ही होता है और लेंथ लेंथ ही होती है, जिसका हमारे पास सबको पता है यूनिट क्या है हमारे पास, वो मीटर है। तो आप इसका भी अगर मीटर लोगे, इसका भी मीटर लोगे, वो क्या हो जाएगा? वो मीटर स्क्वायर हो जाएगा। मैं आपको समझा रहा हूं कि चीजें कैसे बनती हैं यहां पे। नाउ इतना तो आपको समझ आ गया। अब एक चीज है जो आपको समझनी जरूरी है, जो हमारे पास ये फंडामेंटल क्वांटिटीज है ना, अगर आपको बोला जाएगा कि कितनी है, जो हमारे पास पिछले वाला क्वेश्चन था, हमारे पास सात फिजिकल ये सॉरी हमारे पास सात फंडामेंटल क्वांटिटीज है, उनमें से हमारे पास लेंथ आता है। कभी आपको किसी ने बोला है कि लेंथ को डिफाइन करने के लिए आप ये वाली फिजिकल क्वांटिटी लो, लेंथ को कोई डिफाइन ही नहीं कर सकता, बल्कि लेंथ से ही हम बाकी चीज को डिफाइन करते हैं, जिसका यूनिट हमारे पास मीटर है, ये आपको पता ही होगी। वैसे ही टाइम, टाइम का यूनिट क्या है? सेकंड, मास का किलोग्राम, और अगर आपको बोला जाएगा टेम्परेचर का केल्विन, ये मैं Units लिखता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको बोला जाएगा इलेक्ट्रिक करंट, उसका क्या है एम्पियर, ये भी आपको पता ही होगी। ल्यूमिनस इंटेंसिटी जो मैंने आपको पिछले सेशन में क्या दिए थे एमसीक्यू सेशन, पहला एमसीक्यू यही था, उसका क्या है वो है कैंडेला, ये भी आपको याद रखना है। और मैंने उसमें डिफाइन किया था ल्यूमिनस इंटेंसिटी होती क्या है, वो आप वहां पे जाके चेक कर सकते हो, जान लो वो क्या चीज है। अब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का यूनिट क्या है, वो है मोल, क्या है मोल, ये आप याद रखोगे। अब यहां पे एक चीज समझनी जरूरी है, अगर आपको कोई भी बोलेगा ना ये जो ये फिजिकल क्वांटिटी है, ये जो ये फिजिकल क्वांटिटी है, इसको आप रिप्रेजेंट कैसे करते हो, आप इसको रिप्रेजेंट करते हो एन इंटू यू में। अब ये एन क्या है, इसीलिए मैंने यहां पे पहले आपको Units बोला था। अब एन क्या है, एन है नंबर, नंबर किसका, जो ये आप Units लेते हो, कितने नंबर Units आप लेते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने बोला वन मीटर, इसमें जो ये वन है ना ये आपका नंबर है, और जो ये एम है ये आपका मीटर है, that is ये यूनिट है। आपको इतना तो समझ आया होगा, जो फिजिकल क्वांटिटी हम लिखते हैं वो इन टर्म्स हम एन मल्टीप्लाइड बाई यू के टर्म्स में हम लिख सकते हैं। बस आपको इतना यहां पे समझना था और ये काफी है। अब आप एक इंपॉर्टेंट चीज सुनिए यहां पे, जो हमारे पास फिजिकल क्वांटिटीज है वो हम स्पेसिफाई कैसे करते हैं, या तो उसका मैग्नीट्यूड होगा, याद रखना, या तो मैग्नीट्यूड होगा, अगर उसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा, जैसे हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, जैसे अगर आपको वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलना होगा, आप बोलते हो mu is equal to four by three, ये आप रेशो में दिखाते हो, तो या सिर्फ इसको मैग्नीट्यूड हो सकता है, या अगर आपको किसी ने बोला इसका क्या हो सकता है, magnitude as well as unit हो सकता है, जैसे हमारे पास स्केलर्स होते हैं, जैसे हमारे पास मास हो, होता है, यहां पे जैसे हमारे पास रेशो होता है, ये चीज आपको समझनी है। तीसरा होता है उसमें मैग्नीट्यूड भी होगा, उसमें हमारे पास यूनिट भी होगा और उसमें आपकी डायरेक्शन भी होगी, जैसे आपके वेक्टर्स होते हैं, समझ है ना, जैसे आप फोर्स किसी चीज पे लगाते हो ना, आपने उसका डायरेक्शन किस मतलब अमाउंट का फोर्स दोगे ताकि वो किसी डायरेक्शन में जाए, और किस डायरेक्शन में दोगे वो भी आपको पता होगी। इसको आप क्या बोलते हो, मैग्नीट्यूड प्लस यूनिट भी है इसका और इसकी डायरेक्शन भी है, और उसी को आप वेक्टर कहते हो। और जिसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड प्लस यूनिट हो उसको आप स्केलर कहते हो। इतना भी आपको जानना है। ये हमारे पास जो आपका ये डायरेक्शनल प्रॉपर्टीज जो होती है ना, उसमें आपको स्केलर और वेक्टर होता है। जिसमें आपकी डायरेक्शन मालूम ना हो उसको आप क्या कहते हो, स्केलर, और जिसमें आपकी डायरेक्शन पता हो उसको आप बोलते हो वेक्टर। I hope ये चीजें आपको समझ आ रही है और बहुत अच्छे से आ रही होगी।
अब ये जो दो हमारे पास टाइप्स है ना, ये होती है बेस्ड ऑन their dependency. ये भी आपको बहुत अच्छे से याद होता है, मतलब ये एक दूसरे पे डिपेंड है कि नहीं है। जैसे मैंने बोला कि फंडामेंटल क्वांटिटी किसी पे डिपेंडेंट नहीं होती है, ये खुद ब खुद खुद को डिफाइन करती है, लेकिन इनको डिफाइन होने के लिए इनकी ज़रूरत पड़ती है। दैट इज वाई मैंने बोला यहाँ पे इनको या तो आप किस तरह से डिफाइन कर सकते हो, या तो बेस्ड ऑन डिपेंडेंसी या तो बेस्ड ऑन डायरेक्शन। डायरेक्शन में क्या आता है, स्केलर और वेक्टर पे, और डिपेंडेंसी में आता है फंडामेंटल क्वांटिटीज और डिराइव्ड क्वांटिटीज। आई होप इतनी चीजें आपको अच्छे से समझ आई हो। यहां पे आइए कुछ हम जो डिराइव्ड क्वांटिटीज है ना उनकी हम कुछ एग्जाम्पल्स देखें। पहली एग्जाम्पल जैसे मैंने बोला था एरिया, क्योंकि यहां पे एरिया की ही बात आई थी। अब ये डिराइव्ड क्वांटिटी कैसी होती है, एरिया हमारे पास मीटर स्क्वायर होता है, मैंने पहले ही बोला था ना ये मीटर स्क्वायर होता है। अब मीटर स्क्वायर असल में है क्या, ये हमारे पास लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ। यहां पे भी हमारे पास हमने क्या बोला, बेसिक यूनिट क्या है, मतलब जो हमारे पास ये मतलब बेसिक अगर आप लोगे ना फंडामेंटल क्वांटिटी, वो क्या है, वो है लेंथ की, लेंथ है हमारे पास, और ब्रेड्थ की भी क्या होगी, वो लेंथ होगी। तो अगर आपको बोला जाएगा कि इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला क्या बन जाएगी, वो हमारे पास सीधे सी क्या बन जाएगी, एल स्क्वायर। ये आप याद रखोगे, एम जीरो एल स्क्वायर और टी जीरो, ये आप याद रखोगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास यहाँ पे सिर्फ लेंथ दो बार आया। और ये जो ये हमारे पास होता है ना, इनको हम डायमेंशंस कहते हैं। किनको? जो ये पावर होता है, याद रखना इस पावर को हम डायमेंशन कहते हैं। ये भी आप याद रखोगे, बहुत सारों को ये कंफ्यूजन होता है। जो इस बेस के ऊपर पावर होगा उसको हम डायमेंशन कहते हैं। ये आप अपने दिमाग में डालोगे। फॉर एग्जाम्पल आपके पास वॉल्यूम है, वॉल्यूम की डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगी वो देखते हैं। जैसे इसका क्या होता है, L into B into H, वही होता है ना। तो आप यहां पे भी एल लिखिए, यहां पे भी एल लिखिए, यहां पे भी एल, तो ये क्या बन जाएगा, एल क्यूब। तो वो एम जीरो, एल थ्री और टी जीरो, तो आप सीधे इसको एल थ्री लिख सकते हो। और इसका डायमेंशन क्या है, वो है थ्री। इतना आपको समझना है बस। ये थी काफी चीजें किसके बारे में, डिराइव्ड क्वांटिटीज को समझने के बारे में। अगर आपको मैं यहां पे और एक डिराइव्ड क्वांटिटी होगी, जैसे कि वेलोसिटी है हमारे पास। अगर मैं आपको बोलूंगा वेलोसिटी होती क्या है, वेलोसिटी होती है डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम। अगर आपको कोई भी बोलेगा जो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट, वो हम किस मतलब तर्ज पे लिखते हैं, मतलब कोई भी चीज वो हम लिखते हैं मीटर में, मैंने मीटर में लिखा। और अगर आपको कोई भी बोलेगा जो हमारे पास, तो इतना आपको समझ आया, जो हम डिस्टेंस को मेजर किस में करते हैं, लेंथ में, और लेंथ का यूनिट क्या है, मीटर, आपको पता ही होगी। और जो टाइम का यूनिट क्या है, सेकंड। तो आप यहां पे लिख सकते हो ना, इसको आप लिखोगे एम जीरो, जो मास है वो जीरो है, और जो आपका जो हम आपकी मीटर लेंथ है ना वो आपका वन हो गया, और जो आपकी टाइम है, टाइम आपका क्या हो गया, वो आपका माइनस वन हो गया, क्योंकि ये आपके पास टाइम जो आ गया था ना वो नीचे आ गया। तो आप क्या बोलोगे, M zero L one T minus one किसका है आपके पास, वो है आपका वेलोसिटी का। आई होप ये भी आपको चीजें समझ आई कि हम डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे क्रिएट करते हैं। तो ये हो गया हमारा क्लियर कौन, जो हमारे पास डिराइव्ड क्वांटिटीज है। आई होप ये आपको समझ आया होगा जो हम फंडामेंटल क्वांटिटीज से निकाल के बनाते हैं। अब यहाँ पे और एक है जो न तो हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज में फिट होती थी, न तो हमारे पास डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज में फिट होती थी, तो उनको हमने बोला कि आप हमारे एक्स्ट्रा हो, मतलब आप हमारे लिए एक्स्ट्रा हो। तो जैसे हम एग्जाम में सप्ली लेते हैं ना, सप्लीमेंट्री जिसको आप बोलते हो, सप्लीमेंट्री शीट, एक्स्ट्रा शीट, तो वैसे ही हमारे पास जो ये एक्स्ट्रा क्वांटिटीज थी उनको हम क्या बोलते थे, सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज। अब ये इन सेवन के बावजूद, मतलब इन छोड़ के इन बाकी क्वांटिटीज को हमारे पास दो और क्वांटिटीज आ गई जो हमने इस आ, मतलब टाइप में फिक्स कर दी। अब इसमें क्या क्या आता था, एक तो हमारे पास प्लेइंग एंगल आता था और हमारे पास सॉलिड एंगल आता था। इसको समझने के लिए हमें एक सर्कल फॉर्मूला कर, यहां पे मैं एक सर्कल बनाता हूं। अब जब मैं यहां पे एक सेंटर है, अगर मैं यहां पे एक रेडियस लूं और यहां से यहां एक रेडियस लूं, यहां पे अगर आप देखोगे ना, यहां पे एक आर्क बन जाती है। आर्क क्या होती है, किसी भी एक सर्कल का हिस्सा, और यहां पे एक एंगल क्रिएट होगा जिसको आप याद रखोगे फाई, मतलब मैं इसको बोलूंगा ये फाई है या थीटा बोलूंगा, चलिए मैंने थीटा बोल दिया। और जो ये हमारे पास थीटा होता था ना, थीटा ये किसके बराबर होता है, ये होता है इस आर्क की लेंथ, जो हमारे पास इसकी लेंथ होती है ना इस आर्क की, और जो इसमें मैं अगर डिवाइड करूंगा रेडियस, ये हमारे इसके बराबर होता है। कौन, ये थीटा। और हमेशा याद रखना जो इसका यूनिट है वो है रेडियन, ये भी आप याद रखोगे। आपका एक क्वेश्चन है, मुझे आप एक चीज बोलोगे एक रेडियन किसके बराबर होता है। जैसे अगर मैं आपको बोलूंगा 360 डिग्री, वो हमारे पास किसके बराबर होता है, वो 2 पाई रेडियन के बराबर होता है। और अगर मैं आपको 180 रेडियन 180 डिग्री बोलूंगा, वो पाई रेडियन के बराबर होता है। बस आपका ये क्वेश्चन है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। ऐसे ही दूसरा एक याद रखिए, उसका नाम है सॉलिड एंगल। अब सॉलिड एंगल क्या है, एक स्फीयर मैंने उठाया, ये अब स्फीयर है, ये मत समझना ये एक स्फीयर है, थ्री डी शेप बन रही है। अब इधर से ही मैंने सेंटर से एक मतलब कोना उठा के निकाल दिया, ये देखिए इधर से मैंने ये कोना एक निकाल दिया। अब इसका अगर आप देखोगे ना, इसमें भी यहां पे एक एंगल बनेगा, उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई से। जैसे हमने इसको थीटा से रिप्रेजेंट किया, इसको हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये क्या होता है, जो ये एरिया होता है ना, इस सरफेस का जो एरिया होता है उसका एरिया इसका, इसका, इस कोन का जो एरिया हमारे पास, इसका एरिया निकल गया ना, इसका जो एरिया होता है और डिवाइड बाय होता है वो जो ये रेडियस है ना, इसका स्क्वायर। इतना आपको याद रखना है। जो ये फाई किसके बराबर होता है, एरिया ऑफ दिस मतलब फिगर, और जो उसको अगर हम डिवाइड करें किससे, आर स्क्वायर से। और अगर आपको बोला जाएगा कि इसका जो हमारे पास, अ, यूनिट है वो है हमारे पास स्टीरेडियन। और याद रखना ये इसका क्या है, ये हम डिनोट करते हैं एस डी से, ये इसका यूनिट है। क्या है, यूनिट है। और इतना आप यहाँ पे एक चीज मतलब दिमाग में डाल के रखिए, जो हमारे पास सप्लीमेंट्री ये जो ये सप्ली क्वांटिटीज होती है ना, इनका यूनिट तो होता है जो मैंने आपको बोल दिया, लेकिन अगर आपको बोला जाएगा कि इनकी Dimensions होते हैं तो आप आँख बंद करके बोल देना नहीं भाई इनका Dimensions नहीं होता है। जहां पे बेसिक तो क्लियर हो गया। अब कुछ एक दो चीजें और हैं, फिर हम कन्वर्जन देखेंगे अच्छे से कैसे करनी होती है। यहां पे देखिए पहली चीज, अब हमने तो इतना तो चेक किया, कुछ स्टैंडर्ड्स भी होंगे जिनसे हम मेजर करते होंगे क्वांटिटीज को, उनको हम बोलते हैं सिस्टम ऑफ Units. ये भी आप याद रखोगे। अब हमारे पास कितने सिस्टम ऑफ Units हैं, चार, इतना आप याद रखोगे। पहला हमारे पास है एफपीएस, उसको आप क्या बोलते हो, उसको आप ब्रिटिश इंजीनियरिंग सिस्टम भी कहते हो। इसमें आप, आपका आता है फुट, इसमें आता है पाउंड और इसमें आता है सेकंड। ये भी आप याद रखोगे। दूसरा हमारे पास क्या आता है, दूसरा हमारे पास सीजीएस, जिसको आप गाशन सिस्टम भी कहते हो, ये भी आप याद रखोगे। इसमें क्या आता है, सेंटीमीटर, इसमें आपका क्या आता है, ग्राम आता है और इसमें आपका सेकंड आता है। ये भी आपको दिमाग में रखना है। इसके बाद अगर आप देखोगे और एक सिस्टम आता है जिसको आप बोलते हो एम के एस सिस्टम, जिसमें आप कौन कौन सा यूज करते हो, एक तो मीटर का यूज करते हो, केल्विन का यूज करते हो और किसका यूज करते हो, सेकंड का यूज करते हो। और इसके अलावा और एक चीज है जिसको आप एसआई यूनिट, यानी ये हमारे पास इंटरनेशनल सिस्टम है जिसमें हमारे पास क्या-क्या आता है, मीटर, किलोग्राम और सेकंड आता है। अब और एक चीज है, हमने ये तो देख लिया कि हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटी होती है वो क्या होती है, जो भी फिजिकल क्वांटिटी है वो होती है एन इंटू यू, मतलब नंबर ऑफ Units वो हमारे पास होती है। ये आपको ये नंबर होता है और ये यूनिट होता है, ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया। अब यहां पे समझने की जरूरत क्या है, कि हम कन्वर्जन कैसे करते हैं। यहाँ पे ये चीज जिसको पता होगी ना उसको कन्वर्जन बहुत ही इजी से आएगी। जब भी आपको ये ये जो मैंने आपको पहले ही चीज समझाई थी ना, ये समझनी जरूरी है। यहाँ पे जब भी आप एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में आते हो, सेकंड सिस्टम में आते हो, कभी भी ये मत समझना कि अब इसकी क्वांटिटी कम हो जाएगी, बस आपकी जो दिखावट होती है ना वो चेंज हो जाती है। ऐसे मैं आपको सिखाता हूँ। जैसे हमारे पास वन के जी है, इसको मुझे किस में लाना है, सी जी एस में लाना है। एस आई से मुझे सी जी एस में लाना है। सी जी एस में मुझे पता ही है मैं ग्राम में रिप्रेजेंट करता हूं। एक केजी कितना होता है, थाउजेंड ग्राम के बराबर होता है। दैट मीन्स क्वांटिटी सेम रही, लेकिन जो रिप्रेजेंटेशन है वो चेंज हो गई। इसका मतलब आप ये निकाल सकते हो एन वन जो हमारे पास एन वन यू वन होता है वो हमेशा बराबर होगा एन टू यू टू के। इतना आपको समझ आया होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोला जाएगा, ये मैं मिटाता हूं, एक बार आपको एक चीज समझानी है। फॉर एग्जाम्पल आपको बोला जाएगा कि वन न्यूटन, वन न्यूटन कितने डाइन के बराबर होता है, इसका आपको आंसर करना है। यहां पे मैं ये मिटाता हूं। देखिए अगर पहली चीज आपको पता होनी चाहिए ये हमारे पास किस में है, ये एसआई में है और ये सीजीएस में है। अब यहां पे, यहां से आप चीज लाइए, एन वन हमेशा, एन वन यू वन हमेशा बराबर होता है एन टू यू टू के। अब दूसरी चीज, न्यूटन हमारे पास किसका यूनिट है, ये फोर्स का है। फोर्स किसके बराबर होता है, एम इंटू ए के बराबर होता है। अब यहां पे इसको रहने दो। अब तीसरी चीज, अगर आपको बोला जाएगा मास, मतलब यूज क्या करते हो एसआई में, आप केजी का यूज करते हो। फॉर एग्जांपल मैंने वन किलोग्राम लिया यहां पे। अब एक्सेलरेशन क्या होती है हमारे पास, वो होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये आपको पता ही होगी। और यहां पे आपको क्या लेना है, N two into gram minus centimetre square, ये आपको लेना है, क्योंकि मीटर किस में चेंज होता है, सेंटीमीटर में, केजी किस में चेंज होता है, ग्राम में होता है। तो ये और ये कट करिए, अगर वन केजी यहां से ग्राम है तो ये कितना हो जाएगा, ये ऑब्वियसली बात है, ये कितना हो जाएगा थाउजेंड ग्राम इंटू ये कितना हो जाएगा हंड्रेड सी एम, वही हो जाएगा। और यहां पे हमारे पास N two is equal to N two G M into C M, C M C M cancel, G M G M cancel, ये कितना हो गया, ये हो गया N two is equal to one zero zero पांच जीरो हो गया। और एन टू आप बोल सकते हो ये है टेन रेज्ड पावर फाइव के बराबर। बस आपको इतना बोलना था, ये टेन रेज्ड पावर फाइव डाइन के बराबर है। कितना, वन न्यूटन। सिंपल था, बहुत सिंपल था। आई होप ये चीजें आपको समझ आ।
अब यहाँ पे चीज देखिए, जब भी आपको हाइट मिलेगी, विड्थ मिलेगी, रेडियस मिलेगी, डिस्प्लेसमेंट मिलेगी, आप डायरेक्ट यहाँ पे डायमेंशन किसका यूज करते हो, आप एल का यूज करते हो। याद रखना इसका डायमेंशन हमेशा लेंथ होता है, ये आप याद रखोगे। अब वैसे ही आपके एरिया का क्या बन जाता है, एल टू, वो मैंने आपको भी समझाया था, वो होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, इसका भी मीटर, इसका भी मीटर। मीटर को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, लेंथ से, मतलब माप किससे, लेंथ ही तो हम माप करते हैं ना, तो ये भी एल ही होता है। ये एल स्क्वायर हो गया, वही हो गया एम जीरो, एल टू और टी जीरो, वो मैंने आपको पहले ही बोला। फिर आप लिखिए एम जीरो या ना लिखिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तीसरी चीज आपको ये समझने की जरूरत है, पाई जो है ये न तो हमारे पास मास है, न तो ये टाइम है, न तो ये ल-, मतलब लेंथ है। तो इसको आप क्या लेते हो, इसको, इससे कोई भी फर्क किस पे नहीं पड़ता है, डायमेंशंस ऑफ एरिया पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। सो आप इसको डायरेक्ट वन लेते हो, मतलब वन से मल्टीप्लाई करते हो। वैसे ही अगर आपके पास वॉल्यूम ऑफ स्फीयर बोलना है, इसके डायमेंशंस क्या है, आप क्या करोगे, आप करोगे four by three into pi और आर क्यूब, वही है यहाँ पे, ये तो सीधे वन है, खत्म खेल। रेडियस का हमने अभी क्या पढ़ा, रेडियस का हमारे पास एल होता है, तो ये सीधे एल थ्री हो गया। तो आप क्या बोलोगे, ये हमारे पास एम जीरो, एल थ्री और टी जीरो, ये इसके हमारे पास डायमेंशनल फॉर्मूला और इसके डायमेंशंस थ्री है, ये आप याद रखोगे। यही हमारे पास सिंपल है। यहाँ पे देखिए अगर डेंसिटी का बोला जाएगा, इसको हमारे पास होता है मास और वॉल्यूम होता है, ये हमारे पास एम, अ, और एल थ्री, मतलब हमारे पास वॉल्यूम एल थ्री होता है, तो हम बोलते हैं एम वन और एल माइनस थ्री और टी जीरो इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला होती है। यहाँ पे मैं इसको शेयर करूँगा, आप इन सारे चीजों को एक बार देख लोगे, बहुत अच्छे से आपको देखना है। यहाँ पे देखिए जो हमने फंडामेंटल क्वांटिटीज पढ़ी थी ना सात, उनके यहाँ पे आपको क्वांटिटी भी देके हैं, नेम ऑफ यूनिट भी और सिंबल, और यहाँ पे आपके उनके डायमेंशंस भी दे-, दिए हैं। आप एक बार पास कर लीजिए, इनको नोट डाउन कीजिए। जैसे लेंथ, लेंथ की डायमेंशनल फॉर्मूला हमारे पास क्या है, या आपको अगर बोला जाएगा डायमेंशन क्या है, वो है हमारे पास एल वन ही, वन इसका डायमेंशन है, ये आप याद रखोगे। और डायमेंशनल फॉर्मूला क्या बन जाती है, एम जीरो, एल वन और टी जीरो, ये आप याद रखोगे। वैसे ही मास का M one, L zero, T zero, ये आप याद रखो। आप एम वन लिखिए सीधे या एल वन लिखिए सीधे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसे ही टाइम का अगर आपको बोला जाएगा, वो होता है M zero, L zero, T one, यानी टी वन इसका हमारे पास आता है। अगर टेम्परेचर का वैसे ही बोला जाएगा, इसको ऐड करना है कि M zero L zero T zero K one. समझ आया? ऐसे ही ये सारे हैं, ये आप एक बार चेक करोगे, आप इसका स्क्रीनशॉट उठाइए और अपने पास से सेफ गार्ड करके रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे आपको कुछ एसआई यूनिट प्रीफिक्स है जो आपको यहाँ पे दिए हैं, इनको भी आप चेक कर लोगे। ये देखिए यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे डायमेंशंस ऑफ कुछ फिजिकल क्वांटिटीज़ के दिए हुए हैं, ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनको हमें चेक डाउन करना है। यहाँ पे देखिए अगर आपको डिफिकल्ट लगता है ना किसी भी चीज़ का डायमेंशन करना, देखिए मैं पहला ही उठाता हूँ स्पीड। स्पीड क्या होता है हमारे पास, डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम। अब डिस्टेंस हम किस तरह से मापते हैं, लेंथ से मापते हैं और टाइम को हम सेकंड्स में, मीन्स हम टी ही लेते हैं ना फंडामेंटल क्वांटिटी, क्योंकि ये एक डिराइव्ड क्वांटिटी है तो हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप बोलोगे L one T minus one, यहाँ पे एम आएगा जीरो ऑटोमेटिकली। आप सिर्फ इतना ही रहिए या एम जीरो भी लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका डायमेंशन हमारे पास यहाँ पे जीरो आता है, इसका वन और इसका माइनस वन। आई होप ये चीज़ें आपको समझ आ रही है। देखिए और एक चीज़ समझिए, अगर आपको यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मोमेंटम है, मोमेंटम अगर आपको कोई भी बोलेगा मोमेंटम क्या होता है, वो होता है मास इंटू वेलोसिटी, वही होता है। वो हम क्या लिखेंगे, वेलोसिटी किसके बराबर होती है, मास पर सेकंड, वही होता है ना, एम इंटू मास पर, ये metre per second, sorry not mass per second, sorry sorry extremely sorry. यहाँ पे देखिए मास पर सेकंड हो गया, फिर से mass per second, metre per second, sorry. अब यहाँ पे ये एम वन हो गया और ये हमारे पास एल, इसका हमारे पास ये मीटर है ना, इसका एल आएगा, ये एल वन और टी का हमारे पास एस का क्या आएगा, टी, ये हो जाएगा, ये वन है लेकिन ऊपर चढ़ के ये माइनस वन बन जाएगा। तो आप क्या बोलोगे, M one L one T minus one, वही हमारे पास M one L one T minus one वो हमने करके रखा है। अगर वर्क का बोला जाएगा, वर्क का कैसे करोगे, वर्क हमारे पास सिंपल है, वर्क हमारे पास क्या होता है, फोर्स, हमारे पास ये फॉर्मूलाज याद होना जरूरी है, दैट्स वाई मैंने एक एक चीज यहाँ पे डाली है। का है जैसे वर्क की जो फॉर्मूला है वो हमारे पास force into displacement into cos theta. यहाँ पे कॉस थीटा हमारे पास क्या होता है, सप्ली क्वांटिटी जो हमने अभी पढ़ी थी, सप्लीमेंट्री क्वांटिटी है ये, दैट्स वाई इसका डायमेंशन नहीं होता है। हमें सिर्फ किसके साथ काम है, फोर्स और किसके साथ, डिस्प्लेसमेंट के साथ। फोर्स हमें पता है वो है M into A, mass into acceleration, और जो हमारे पास डिस-, डिस्प्लेसमेंट है उसका क्या है हमारे पास, वो है मीटर, इतना आपको पता ही होगी। अब मास इंटू एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन खुद किसके बराबर होता है, वो हमारे पास मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यहाँ पे लिख के रखा है मैंने एक एक करके ताकि आपको चीजें इजी हो जाए।
इंटू क्या होता है वो, इंटू होता है वो मीटर, यानी किसका मीटर, जो हमने यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का लिया था, इंटू कॉस थीटा, जिसका हमें पता है डायमेंशन कुछ नहीं होता है, उसको हम छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे अगर ये मीटर है, अगर ये मीटर है तो इसका, सॉरी, अगर ये मास है, नॉट मीटर, मास है, तो इसका एम आएगा। अगर ये हमारे पास मीटर है तो इसका एल होगा, और अगर ये हमारे पास सेकंड है तो इसका टी टू होगा। इंटू ये यहाँ पे फिर से क्या है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट, तो इसका भी क्या होगा, इसका हमारे पास एल होगा। तो ये हमारे पास M one L two T minus two हो जाएगा। ये इसकी हमारे पास क्या हो गए डायमेंशंस, वन टू और माइनस टू। आई होप ये चीज़ आपको समझ आई। ऐसे ही सेम हमारे पास किसकी होती है, हमारी एनर्जी की, जिसका हमारे पास अगर किसी ने भी बोला जो हमारे पास यूनिट है वो क्या है, वो है जूल, और यहाँ पे वर्क का भी क्या है ऐसा यूनिट, वो है जूल। इतना आपको याद रखना है। आई होप ये चीज़ें आपको समझ आई। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। सिमिलर वे से इन पे भी आप नजर मारोगे, काफी इंपॉर्टेंट है, इन सबको आपको नजर मारनी है। एक बार स्क्रीन को पॉज करिए और इनको चेकआउट करिए, स्क्रीनशॉट उठाइए और इनको याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सिमिलरली ये भी है, ये डायमेंशंस ऑफ जो हमारे पास आ, कुछ कॉन्स्टेंट्स है उनके डायमेंशंस है, इनको भी आप अच्छे से चेकआउट करोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है देख के रखना, क्योंकि इधर पे मैंने ये सारे अच्छे से सॉल्व करके रखे हैं, एक बार आप चेक कर लेना। तो हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे हमारे पास कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फिजिकल क्वांटिटी हमारे पास फोर्स है, अगर सीजीएस में इसका यूनिट देखोगे तो डाइन है और एसआई में न्यूटन है। वन न्यूटन किसके बराबर है, ten raised power five dyne के, जो मैंने आपको करके भी दिखाया, ये आपको पता होगी। वर्क इज इक्वल टू अर्ग और एसआई यूनिट में जूल होता है। One joule is equal to ten raised power seven, ये भी आप याद रखोगे। अब यहाँ पे देखिए जो हमारे पास लेंथ, मास और टाइम के जो Units है वो किसके बराबर होते हैं। पहले आपको पता होनी चाहिए लाइट ईयर क्या होता है। ये होता है distance travelled by light in one year, जो वो वैक्यूम में ट्रैवल करती है उसको आप लाइट ईयर कहते हो। फिर वन लाइट ईयर किसके बराबर होता है, वो 9.46 into ten raised power fifteen metre के बराबर होता है। इसी तरह से आप इन सभी चीजों को चेक करोगे, ये भी हमारे पास काफी इंपॉर्टेंट है। ये था सारा कॉन्सेप्ट किसका, जो हमारे पास Units and Dimensions का है। इतना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, और हम अपने क्वेश्चन पे शिफ्ट होते हैं। चलिए ये वाला हमने किया, हमने बोला था इनमें से फंडामेंटल क्वांटिटी कौन नहीं है, वो एरिया नहीं है। हम आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू पे। यहाँ पे आपको बोलना है temperature can be expressed as a derived quantity in terms of which of the following. आपको बोलना है कि जो हमारे पास टेम्परेचर है ना उसको आप एक्सप्रेस्ड डिराइव्ड क्वांटिटी में कर सकते हो। डिराइव्ड क्वांटिटी क्या होती है? जो हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटी से मिल मिल जाती है, बन जाती है। तो यहाँ पे टेम्परेचर खुद ही क्या है, ये एक फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो आप इसको इसमें से किसी में एक्सप्रेस कर सकते हो? नहीं, बिल्कुल गलत है। तो आप क्या बोलोगे, in terms of nothing. I hope ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। सिंपल क्वेश्चन था और हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्या बोलता है कि आपको बोलना है कि dimensions that has kinetic energy, जो हमारे पास डायमेंशंस ऑफ काइनेटिक एनर्जी है ना, वो इसमें से सेम है किसी और जो हमारे पास क्वांटिटी के, आपको वो इसका आंसर करना है। चलिए जल्दी से आंसर करिए। सिंपल है, वो होता है वर्क का, अभी हमने वो भी किया था, उसका भी जूल यूनिट, इसका भी जूल यूनिट, तो आपको ये भी आया होगा। मैंने तभी बोला था जो मैं क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ ना, आप उनको अब चुटकी में कर पाओगे। आधा घंटा मैंने इसीलिए मांगा था। अब आपको बोलना है कि मैग्नेटिक फील्ड की डायमेंशनल फॉर्मूला क्या है। इजी है, बोलिए क्या है डायमेंशनल फॉर्मूला इस। यहाँ आपको पता होनी चाहिए मैग्नेटिक फील्ड किसके बराबर होता है। मैग्नेटिक फील्ड अगर आपको किसी ने भी बोला ना, वो किसके बराबर होता है, वो होता है हमारे पास force divide by charge into velocity. अब यहाँ पे इन चीजों को मैंने आपको बता दिया, अब आप इजीली इसको डिटरमाइन कर सकते हो इसका हमारे पास डायमेंशनल फॉर्मूला क्या निकलेगी। अगर फोर्स लोगे वो आपका मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, वही होता है। एक्सेलरेशन खुद क्या होता है, वो हमारे पास मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। अब m का L लीजिए और यहाँ पे इसका S स्क्वायर लीजिए, तो अगर आपको बोला जाएगा इसका हमारे पास क्या होगा, मतलब जो हमारे पास डायमेंशनल फॉर्मूला हमारे पास फोर्स की क्या बनती है, M one L one T minus two, वो हमारे पास बनता है M one L one T minus two. इतना आपको समझ आ गया। अगर आपको बोला जाएगा ये हमारे क्या लिखा है यहाँ पे चार्ज, अब चार्ज किसके बराबर होता है वो भी आपको पता होनी चाहिए, वो होता है करंट इनटू टाइम। तो आप क्या लिखोगे इसको, आप इसको आई इंटू टी, लेकिन जब ये ऊपर चढ़ेगा ये टी माइनस वन बन जाएगा, इतना भी आपको नजर में रखना है। वेलोसिटी क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम। तो इसका क्या होगा, अगर इसका डिस्टेंस का क्या होता है वो एल होता है, इसको ऊपर चढ़ाइए वो माइनस वन बन जाएगा, T minus one. I hope जब आपको ये सारी चीजें मिल गई आप इजीली फाइंड कर सकते हो इसकी डायमेंशनल फॉर्मूला। ये मैंने आपको बस सिखा दिया कि करना कैसे है, अब आप खुद ढूंढिए इसमें से इसका आंसर क्या होगा। इजी है। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
चलिए यहाँ पे देखिए, आपको बोलना है कि यूनिट ऑफ एनर्जी क्या है, जरा मुझे बोल। वो इसका करेक्ट आंसर है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इतना आपको पता होनी चाहिए एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके बराबर होता है, वो होता है 1.6 into ten raised power minus nineteen joule. ये भी आपको दिमाग में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, दैट्स वाई यहाँ पे लाया हुआ हूँ। तो हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, what are the complete set of base and derived units known as. उनको आप क्या कहते हो? उनको हम कहते हैं सिस्टम ऑफ Units. यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है, सिस्टम ऑफ Units तो मैंने आपको बोला बेसिक फंडामेंटल Units हमारे पास चार होते हैं। एक तो एम्पेयर होता है, वो आप याद रखोगे, दूसरा हमारे पास सेकंड होता है, और तीसरा किलोग्राम, और चौथा मीटर। ये ती-, चार चीजें आप याद रखोगे। और हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। चलिए यहाँ पे आपको सिंपल क्वेश्चन है, आपको बोलना है कि वो क्वांटिटीज जिनके सेम Dimensions है, इधर पे दो दो क्वांटिटीज आपके दिए हुई हैं, आपको बोलना है कि इनमें से किसके सेम क्या है, Dimensions है। बस ये क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर हमारे पास wavelength and focal length है। I hope आप लोगों ने भी यही आंसर किया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आपको बोलना है कि which of the physical quantities has dimensional form, formula M one L two T minus three, इनमें से आपको बोलना है कि वो किसकी हमारे पास डायमेंशनल फॉर्मूला है। वो हमारे पास पावर होता है। पावर की जो Dimensions होते हैं वो होते हैं M one L two T minus three, इतना आपको याद रखना है। अब पावर किसके बराबर होता है? पावर अगर आपको किसी ने भी बोला वो होता है वर्क डिवाइड बाय टाइम। और आपको मैंने दिखाया था अभी वर्क के Dimensions क्या होते हैं हमारे पास, M one L two T minus two और डिवाइड बाय हो गया यहाँ पे टाइम। अब टाइम को ऊपर चढ़ाइए, अगर हम ऊपर चढ़ाएँगे तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, ये हमारे पास M one L, L two T minus three. इतना आपको समझ, यहाँ पे कंफ्यूज मत हो जाइए, ये एल, सॉरी ये मैं भूल गया, ये टी माइनस टू है, हाँ समझना। चलिए हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। चलिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, which, which method is used to measure distance of other planets from earth. आपको बोलना है कि हम किस मेथड को यूज करते हैं कि हम अर्थ से दूसरे प्लैनेट्स तक डिस्टेंस मेजर करते हैं। चलिए बोलिए इसका करेक्ट आंसर, बहुत ही इजी क्वेश्चन, वो हमारे पास पैरेलल मेथड होता है। I hope इतना भी आपको समझ आया और ये आप याद रखोगे। हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पे। यहाँ पे अभी मैंने ये क्वेश्चन बोला, एक लाइट ईयर की कितनी वैल्यू होती है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोलोगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आप खुद बोलोगे। इसके बाद अगर आपको बोला जाएगा कि हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी, अगर आपको बोला जाएगा कि frequency of sound wave are measured in, उनको हम किस में मेजर करते हैं, जरा मुझे बोलिए, कितना इजी क्वेश्चन है, इससे इजी क्वेश्चन हो सकता है। वो हमारे पास आंसर है।
हर्ट्ज, इसका आंसर हर्ट्ज है, बस इतना आपको बोलना था। अब यहाँ पे बोलना है यूनिट ऑफ ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ये मैंने सौ बार बोला है, पिछले सेशन में मैंने ये पूरा एक्सप्लेन किया है। और इसका जो हमारे पास यूनिट है वो है कैंडेला। आई होप ये भी आपने आंसर किया होगा। अब इसके बाद देखिए आपको बोलना है कि वन एस्ट्रोनॉमिकल, आपको बोलना है वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किसके, इसका वैल्यू क्या होता है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, चलिए बोलिए इसका करेक्ट। यहाँ पे इससे कंफ्यूज मत हो जाइए, ये 11 है, टेन रेज पावर ट्वेल्व है और ये है टेन रेज पावर माइनस इलेवन, और इसका करेक्ट आंसर है one point four nine six into ten raise power minus eleven. इतना आपको ये सॉरी नॉट माइनस इलेवन, ये टेन रेज पावर इलेवन। यहाँ पे आज हम अपना सेशन क्लोज करते हैं और हमारा डायमेंशंस और यूनिट्स वो हमारा यहाँ पे क्लियर होता है। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा हुआ होगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और टेलीग्राम पे जरूर जुड़िए। बाकी टेक केयर, अल्लाह हाफिज।